नमस्कार, NMF news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Abhishek Pundir. स्वाति मालीवाल के केस में अरविंद केजरीवाल और उनके पूर्व पीए vibhav kumar की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि स्वाति मालीवाल ने vibhav kumar के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी है और स्वाति मालीवाल के एक के तहत मजिस्ट्रेट के सामने इस मामले में बयान भी दर्ज हो चुकी है। उसके बाद दिल्ली की फोरेंसिक टीम और दिल्ली पुलिस अरविंद केजरीवाल के घर पहुंची थी, सीएम आवास पहुंची थी। शीश महल में जाकर उन्होंने घटनास्थल का जायजा लिया, वहां पर फोरेंसिक जांच की, क्योंकि घटनास्थल शीश महल में ही जो घटना हुई थी और घटनास्थल पर फोरेंसिक टीम गई दिल्ली पुलिस के साथ। लेकिन तकरीबन एक घंटे की जांच के बाद वहां से फोरेंसिक टीम निकल गई, लेकिन दिल्ली पुलिस नहीं निकली और फिर दोबारा से अब फिर फोरेंसिक टीम गई है स्वाति मालीवाल के साथ। जिस तरह से आपने सुना होगा सीन को रिक्रिएट करते हैं, एक बार फुल फ्रेम दिखाइए गए जो तस्वीरें हैं, ये दिल्ली से तस्वीरें आई हैं, सीएम आवास के बाहर की ये तस्वीरें हैं जिनमें आप देख सकते हैं गाड़ी से स्वाति मालीवाल उतरती हैं, फोरेंसिक टीम इनके सामने है, इनके साथ है, दिल्ली पुलिस भी इनके साथ है और इन्हें सीएम आवास लेकर आया गया है। अरविंद केजरीवाल के घर पर इन्हें लेकर आया गया है। दिल्ली पुलिस यहां पहले से ही मौजूद है। फोरेंसिक टीम एक घंटे की जांच के बाद यहां से सीएम आवास से निकली थी, लेकिन उसके बाद फोरेंसिक टीम दोबारा से स्वाति मालीवाल को लेकर आई है सीएम के घर पर। तो जो मामला है वो अब तूल पकड़ता जा रहा है, लगातार इसमें vibhav कुमार की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। एनसीडब्ल्यू की तरफ से vibhav kumar को नोटिस भी दिया गया, हालांकि vibhav kumar ने वो नोटिस नहीं लिया, उनके घर वालों ने वो नोटिस लेने से इनकार कर दिया, जिसके बाद एनसीडब्ल्यू का वो नोटिस vibhav kumar के घर पर चस्पा कर दिया गया। vibhav kumar के घर पर भी किसी को नहीं जाने दिया गया। अब मैं आपको एक ट्वीट दिखाता हूं। यह स्वाति मालीवाल ने आज ही ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने हिटमैन का जिक्र किया है। यह ट्वीट किया स्वाति मालीवाल ने। हर बार की तरह इस बार भी इस राजनीतिक हिटमैन ने खुद को बचाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। आपने लोगों के ट्वीट्स करवा के आदि बिना संदर्भ की वीडियो चला के इसे लगता है कि इस अपराध को अंजाम देके खुद को बचा लेगा। कोई किसी को पीटते हुए वीडियो बनाता है क्या भला? घर के अंदर की और कैमरे की सीसीटीवी फुटेज की जांच होते ही सत्य सबके सामने होगा। जिस हद तक गिर सकता है गिर जा, भगवान सब देख रहा है, एक ना एक दिन सबकी सच्चाई दुनिया के सामने आएगी। तो इस ट्वीट में जिस हिटमैन का जिक्र किया है, खुले तौर पर जो है स्वाति मालीवाल ने शब्दों का जिक्र नहीं किया है, लेकिन हिटमैन से अंदाजा लगाया जा रहा है कि स्वाति मालीवाल ने यह शब्द अरविंद केजरीवाल के लिए जो है इस्तेमाल किया है। इस पूरे घटनाक्रम के बाद जब एफआईआर हुई और जिस वक्त टीम दिल्ली पुलिस की और फोरेंसिक टीम अरविंद केजरीवाल के आवास पर थी। उसी बीच आतिशी सिंह, जो अरविंद केजरीवाल की सरकार में मंत्री हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने स्वाति मालीवाल के सारे दावों को झूठा बताया। उन्होंने कहा कि जितनी भी बातें स्वाति मालीवाल ने अपनी एफआईआर में लिखवाई हैं वो सब झूठी हैं, बेबुनियाद हैं, मनगढ़ंत हैं। और तो और आतिशी ने यह भी कहा कि उस वक्त अरविंद केजरीवाल घर पर ही मौजूद नहीं थे, लेकिन स्वाति मालीवाल ने अपने बयान में भी और अपनी एफआईआर में भी यह कहा है कि जब वो अरविंद केजरीवाल के घर पर पहुंची तो उन्हें इंतजार करने के लिए कहा गया कि मुख्यमंत्री घर पर ही हैं और वो आपसे कुछ देर में आकर मिलेंगे। लेकिन इसी बीच विभव कुमार आते हैं, उनसे बातचीत होती है और उसी बीच ये मारपीट होती है। रिपोर्ट्स में यह भी लिखा गया है कि उनके मुंह पर, पेट में जो है मारा गया है। अभी जो तस्वीर आपने देखी उसमें देख सकते हैं कि स्वाति मालीवाल ठीक से चल भी नहीं पा रही थी, लेकिन आतिशी ने स्वाति मालीवाल के सारे आरोपों का खंडन किया है और कहा है कि यह सब झूठ है और अरविंद केजरीवाल घर पर मौजूद ही नहीं थे। हालांकि जब फिर स्वाति आतिशी से पूछा गया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही कि संजय सिंह इस घटना के एक दिन बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए थे और उन्होंने कहा था कि स्वाति मालीवाल के साथ जो अभद्रता vibhav कुमार ने की है वो गलत है, उसकी हम निंदा करते हैं और जो दोषी होंगे उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। ये भी उन्होंने कहा था कि अरविंद केजरीवाल के संज्ञान में इस घटना को लाया गया है, अरविंद केजरीवाल विभव पर कार्रवाई करेंगे। लेकिन उसके ठीक एक दिन बाद लखनऊ के एयरपोर्ट पर संजय सिंह, अरविंद केजरीवाल और विभव देखे जाते हैं, जिसके बाद स्वाति मालीवाल एफआईआर दर्ज करवा देती हैं और यही कारण भी बताती हैं कि उन्हें आश्वासन दिया गया था कि वो विभव पर कार्रवाई करेंगे, लेकिन पार्टी की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई। तो इस पर आतिशी ने कहा, जब संजय सिंह ने कहा था कि हां अभद्रता हुई आतिशी आतिशी स्वाति मालीवाल के साथ, तो आतिशी ने कहा कि उन्होंने तब तक स्वाति मालीवाल का पक्ष सुना था और vibhav कुमार का पक्ष नहीं सुना था, उन्हें नहीं पता था कि सीएम के आवास पर क्या कुछ हुआ है। तो इस मामले पर भी वो सफाई देती हुई नजर आई। हालांकि ये सफाई बहुत ज्यादा उनकी चल नहीं पाई, लेकिन जवाब तो उन्होंने सफाई तो दी। तो इस घटना में स्वाति मालीवाल का जो ये घटनाक्रम चल रहा है पूरा, इसमें अपडेट यही है कि दूसरी बार फोरेंसिक टीम दिल्ली के मुख्यमंत्री के आवास पर पहुंच चुकी है और उम्मीद है कि वहां जब अब स्वाति मालीवाल को दोबारा लेकर जाया गया है तो जिस तरीके से सीन को रिक्रिएट करते हैं उसी के लिए दिल्ली पुलिस और फोरेंसिक टीम स्वाति मालीवाल को लेकर गई है सीएम आवास में। अब देखना होगा कि पुलिस की इस जांच के बाद, फोरेंसिक की जांच के बाद क्या कुछ रिपोर्ट्स निकलकर सामने आती हैं। इस पूरी खबर पर क्या कुछ आपकी राय, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। नमस्कार। कितना हुआ?